प्रिक्राइब स्कूल के इस यूटूब चनल में आप सभी आप स्वागत है हम पढ़ेंगे जो की कोमन टॉफिक है एट टू टैन्थ मेंच एट नाइट और टैन्थ के लिए को सलिए ऐसे मेतेमेátिकलेंस ऑपरेशन थी कंट हूथ स्टूडेंट तौसऑ अव्चेया थाणिएट स्टूडेंस मैथेमेटिकलेंस इस जो मेТ वन या निवाय थमचे इस एक याद मॉर का बेख Step 2. that I did it is a method to operate to end formula two plus four two or four quite together I do multiply four multiply kya da ra ticket to how we can operate two numbers with the mathematical operation and so plus laga सकते है minus multiply or divide लेकिन mathematical operation or b hote हैं लेकिन बेसिक यह होते हैं ठीका है जैसे greater than है less than है ठीक है equals two है not equals two है ठीक है तो यह भी क्या है mathematical operation में ही count होते हैं तो देखिए इस तरह के question को solve करने के लिए सबसे पहले हम operate करते हैं इस तरीके से B O D M A S ठीक है इसे पहले एक वी और होता है वेनिकुलम जो हम इस तरह से बार बार की फोर्म में पढ़ते हैं न तो पहले जैसे बार मिल जाया आपको जैसे टू प्लस च्री बार मल्टिप्लाई में सब्सक्राइब इस पहले इस बार को solve किया जाएगा पहसे तो पहले multiply होना था लेकिन यहां बार इन दो के उपर लगा वाँ तो इसका मितलो पहले इसको solve किया जाएगा बाकी जो पहले आ रहा हो पहले बीफोर वनिकुलिम्स मतलब बार देन बार ठीक है ब्रिकेट देन फिर ओफ मिन्स मुल्टिप्लाई डीफोर डिवाइड एमपोर मुल्टिप्लाई देखी ओफ और एक साहर आते हैं तो पहले ओफ को सॉल करेंगे multiply addition and subtraction ठीक है तो यह बेसिक सी है यह हम पहले भी पड़ चुके हैं जैसे हम बात करें किश्ण की 48 माइनस 12 ठीक है और डिवाइड भाई 4 प्लस 6 डिवाइड भाई अगें 2 मुल्टिप्लाइट 3 इसका सुलिशन बताइए तो एज पर रूल से पहले वेनिकलम तो है नहीं हम ब्रेकेट यूज़ करेंगे हैं सोल करेंगे पहले तो फिर्स्ट फॉल देट विल भी थर्टी शिक्स थर्टीश डिवाइड भाई 4 प्लस 6 अगें डिवाइड भाई 2 मुल्टिप्लाइट अधिकि ब्रेकेट हो गया ओफ यहां पर है नहीं दिवाइड का नमर आता है तो थर्टीश डिवाइड भाई 4 तो 9 प्लस यह देखिए यहां पर फिर से डिवाइड आ रहा है तो 6 इस डिवाइड भाई 2 तो 3 मुल्टिप्लाइट ठीकि इसका सॉलिशन करना पड़ेगा और इसका सॉलिशन क्योंकि दोनों ही डिवाइड हैं बीच में क्या रहेगा प्लस तो 36 डिवाइड भाई 4 9 and 6 डिवाइड 2 3 ठीक है मल्टिप्लाई 3 अफिर आपको क्या करना पड़ेगा मल्टिप्लाई इसके बात क्याता है मल्टिप्लाई तो 9 प्लस 9 लास्ट में एड करेंगे हम तो 18 विल बी यूर आंसर ठीक है तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं ठीक है यह तो है बहुत मास की बात यह हम कि इसके बाद जो आपका इसमें टोपिक आता है प्रोब्लम्स कि शॉल्विंग कि बाई कि सब्स्टिट्यूशन कि लिए कि इसका क्या मतलग है कि हम उस्तरे की प्रोब्लम इसमें सॉल्व करते हैं जिसमें यह यह यूँ कहेगा कि प्लस को माइनस समझा जाए माइनस को मल्टिप्लाई मल्टिप्लाई को डिवाइड डिवाइड को something और ठीक है इस सरह से फिर उसकी बेलू हमें पहले substitute करनी पड़ेंगी और फिर सको solution आपको करना पड़ेगा देखिए यहां पर मैं एक example से आपको clear करूँ एक बाद देखिए इन तरेज एक सब्सक्राइब करनी है तो देखिए यहां पर पूछा गया है सिक्स्टीटीट करनी है तो देखिए यहां पर पूछा गया है 16 divided by 64 minus 4 multiply 4 plus 3 देखिए वैसे तो यहां पर बोर्ड मास आपका गाम करता लेगिन पहले आपको भी लूग सब्टिटीट करनी है इसकी देखिए से पहले आम डिवाइड किता क्या करेंगे प्लेस तो 16 प्लेस टीट फोर देन माइनस मेंस डिवाइड मुल्टिप्लाइड मिन्स माइनस और प्लस मेंस मुल्टिप्लाइड ठीक है अब यहां पर हम बोर्ड मास अपलाई करेंगे तो यहां पर प्लस है डिवाइड है माइनस है मुल्टिप्लाइड है तो दिवाइड क्या करना पड़ेगा डिवाइड तो 16 plus 64 when divided by 4 will be 16 minus 4 multiply 3 अभी प्लस है मैने से मुल्टिप्लाइड तो सीया प्यापको क्या पले मुल्टिप्लाइड करने पड़ेगी तो 16 plus 16 minus 12 so 16 plus or minus में पहले क्या आएगा एडिसन आएगा तो 32 minus 12 यह आंसर will be 20 ठीक है यह substitution का है ठीक है इसमें जिसे कई बार यो भी लिख देता है कि L means multiply ठीक है अम मीन्स डिवाइड पी मिंच प्लस क्यू मिंच माइनस देन फाइंड विल्व ओफ एट पी थर्टे सिक्स अम 6 Q 6 M 2 L and 3 इसका सॉलिशन में बताना है तो जैसे जैसे इसने बता रख है देखिया यह लम पी क्यों है पी एम क्यू एम ठीक है तो इनकी वेलू जो जो इसने बताई है वह यहां पे आप substitute करें और देन बोर्ड मास इसके उपर अप्लाई करें ठीक है मैं समझता है इस क्यूशन को आप इजली कर सकते हैं ठीक है इसके बाद देखिए आप कि इंटर चेंज कि इंटर चेंज ओप साइन्ज कि इंटर चेंज ओफ और शाइन एंड नमबर ठीक है देखिए यहां बे दोनू एक साथ या दोनू को अलग लगए अग भी वह पूछ सकता है जैसे फूर अग्जामपल यहां पर कहता है कि कि हम बात करें जैसे टैन प्लस टैन डिवाइड बाई टैन माइनस टैन मल्टिप्लाइ टैन इस एकोल टो टैन तो इस तरह किशन हम ओप्शन से हम ज्यादा अच्छे से कर पाएंगे यहां पर कहता है यह में हैं प्लस माइनस बी में है आपका प्लस मुल्टिप्लाइ से में आपका है डिवाइड मुल्टिप्लाइ और टी में है आपका प्लस एंड डिवाइड ठीक है तो कुशन क्या कहता है कि यह जो प्रोब्लम है इसके लेफ्ट एंड साइड में हम किन दो साइनों को इंटरचेंज करें ताकि य यह true हो जाए मतलब इसका solution left end का solution जो है वो 10 आ जाए ठीक है तो यहां से देखिए plus को minus के साथ और minus को plus के साथ change करके देखिए मतलब चाहाँ plus हमाँ पर minus और minus की जगए plus 10 plus की जगए minus divide तो हमने कुछ नहीं है से कैसे रखना है minus की जगए plus 10 multiply तो जहीं रहेगा तो सब्सक्राइब करेंगे डिवाइड डिवाइड करेंगे तो यह आएगा वन फिर 10 minus 1 9 अब प्लस में यह कितना है आपका 100 तो यह आगा 109 तो इसका मतलब ए ओप्शन तो आपका नहीं है समद्रों आप अब देखिए बी के साथ आते है हमें प्लस और मल्टिप्लाइब तो टैन यहां पे प्लस कितगा है मल्टिप्लाइब फिर डिवाइड तो आपका हो चुका है ठीक है देन यह कि हम माइनस का 10 यह प्लस का 10 तो क्या हमने चेंज किया हमने प्लस और मल्टिप्लाइब को जैसे ही इंटर चेंज किया तो इस स्टेटमेंट आपके ट्रू होती है तो इस तरह की कुशन भी आप से इसमें पूछे जाए अचा दोनों को एक साथ चेंज करने के लिए अधा है दो नस गिए लिए तो प्रव क्यज कृछ थेह लूटर कई रोची मि ए तो आपके लिए कैए तो आ ग रचेंज के लिए अधा है प्लस नाज मिन बूचेंच कि अई छेहिए ज्ड़ चेंग लिए ती ठीक है मतलब इतने सारे चैंजमेंट आपको यह ओप्शन के साथ करने पड़ेंगा मतलब प्लस की जगह मैंने सब्सक्राइब प्लस और टू की जगह थ्री और त्री की जगह थू भी में कहता है कि प्लस माइनस और तो वही बात होगी एंड टू फाइफ सीव अप्शन प्लस माइनस थ्री फाइफ ओके डी में क्या करता है नन ओफ देज नन ओफ देज तो फहले हम ए ओ ए के साथ जाएंगे थ्री थ्री के साथ टू कुछ चैंज करना है तो थ्री की जगह है तू लिखा जाएगा प्लस की जगह रखना हैans-फाइफ तो ऐसे कहा रहेगा और टू जगह इगा हम को प्लस करना है और यहां पर आपका आता है 2 और 5 तो देखी 3 तो ऐसे कैसे रहेगा प्लस की जगह माइनस 5 की जगह 2 और माइनस की जगह प्लस और 2 की जगह 5 ठीक है 5 प्लस 3 एट 8 एट मैनस 2 शिक्स आएगा वह भी राइट और आपके नहीं आती है ठीक है अब 3rd option के साल नहीं थे प्लस माइनस थरीần 5 तरी जिवेद गई 5 विशन किते हो माइनस और 5 की जगए र्रीक्र माइनस चुर है यह भी क्या और आपका जीरो है तो इसमें आपको क्या आए कर दिया हमने प्लस कि जिए माइनस कर दिया और फ़न प्लस किच अमने थ्री लिखा अच्ऽा हम्ने ने Tot Bachelor तो यह आपका आगया प्लश आगया ठीक है तो है यह विल भी क्योंकि यह लास्ट नन था ना तो फाइफ प्लस तो सेवन माइनस त्री नट इस फॉर जो की टाइट एंट साइड में यही तो है आपका तो इस दो वर आप्शन सी ठीक है वन प्लस और माइनस रिंटर जैन त्री और फाइब बी इंटर जैंस ठीक है अदिकेस में एक लास्ट टाइप और है इसमें कहता है की ड्राइविंग दा अप्रोपीट कॉन्विजिन कि अग्यों कि देखिए ड्राइविंग दा अप्रोप्रियेट कॉन्विजिन देखिए इसमें क्या होता है कि बहुत सारे शिंबल्स यूज के जाते हैं और उनको क्या समझा जाएगा साथ-साथ उनके मिनिंग भी बताए जाएगे ठीक है इसमें इतना डिफ्रेंस है बहुत सारे छो चीक है और ये सिंबल है इसको कहा है इसने दिद्र ओघ्र को ठीक है मैं सिंबल लगा रहा हूं साथ-साथ इसका मतलब क्या है नोट उक्वल और दिवाइड को जो है यहां पर क्या समझा जाएगा नोट लेस देन ठीक है अब देखी यहां पर एक क्यूशन है इस पर बेस्ट हम क्यूशन की बात करें ठीक है क्यूशन ऐसा है कि A-B-C implies ठीक है इसका क्या मतलब है option है आपके पास A-B plus C और B option है आपके पास B plus A minus C और C option है आपके पास C multiply B plus A and D option है आपके पास B plus A और divide by C तो ठीक है तो हम क्या करेंगे यह देखिए सबसे पहले हम change करेंगे A के बाद क्या है minus और minus means minus means less than B ठीक है again minus less than C ठीक है देखिए हमने क्या किया है पहले इसको solve करेंगे पहले हम इसको solve करेंगे इसका मतलब क्या रहेगा आपके पास की A और minus means less than B again less than C अब देखिए यहां पे alternate जो है इनको solve करेंगे A का मतलब आपका रहेगा A यहां पे capital में लिखा हुआ है small में यह है ठीक है so A less than B और plus का मतलब क्या है यहां पे greater than ठीक है यह आपका greater than C तो यह आपकी statement थी यह वाली इसको हमने simplify यह आया इसका मतलब A is less than B B is less than C तो यहां पे देखिए B is greater than C दिखा रहा है यहां पे तो पहला option हमारा लिए नहीं है फिर दूसरी option के साथ जाएंगे बी प्लस का मतलब है greater than B is greater than A तो B तो A से greater है B is greater than A इसके बाद है तो A तो C से less है ठीक है तो B option हमारा क्या हो जाता है सही हो जाता है यहां पे ठीक है आमने क्या किया जो given था उसके उपर अपने यह apply कर दिये ठीक है फिर option के बात जो है आपका एक और बस्ता है वह है अल्फा निमरिक पजल अल्फा निमरिक पजल अल्फा निमरिक पजल ठीक है देखिए इसमें किस तरह question पुछे जाएंगे जैसे ए 3 B multiply by B and multiplication is 1 2 1 7 and B and the options are 3 B option आपका 4 C option आपका 5 and D option आपका D option रहेगा आपका 7 ठीक है तो हमें A और B की बिल्लो यहां पे पुछी है इसने एक ही क्या वेलो रहेगी तो देखिए सबसे फिल हम B को फिलप करने कोशिश्च करें तो इसका मतलब यहां पर जो नंबर रहेगा वही यहां पर हम B की जाए जो भी रिखेंगे तीन जगए वही रिखना पड़ेगा आपको सुपोज हम यहां पर थ्री लिखें थ्री थ्र सब्सक्राइब करें सकता है तो यहां पर B की जिए क्या फिलप करने देखिए इसको मैं फिल त्री फाइफ और उसक्तिन फीफटीन फिफटीन फिफटीन और शींद तो इसक लुख फाइप यहां पर नहीं आएगा नहीं रेखाएगा क्योंकि फिर दो करी होगे ना सेवन्टिन तो सेवन आ गया यह सेवन आ गया फिर फाइफ यहां पर 21 आना है तो फाइफ एक करी भी है तो फाइफ की किस से मुल्टिप्लाई करें ताकि 21 आ जाए विद करी तो फाइफ फोर जा 21 इसका मतलब A के जाएगा आपका B option के साथ जाएगे 4 आपका option हो जाएगा तो इस तरह से इसमें question रहेंगे इतना ही type की question है इसमें इस पर based question आपको Google classroom में मिलेंगे उनको आप complete करें तो आज के लिए इतना ही thank you have a nice day